Realme X दोस्तो इस फोन के लिए हमें से बहुत सारे लोग रुके हुए थे जब से ये फोन चायना में लॉंच हुआ था क्योंकि इतने कम प्राइस में इसको लॉंच किया गया था और इतने अच्छे फीचर्स आपको देखने को मिले थे Realme X में जिसके लिए बहुत सारे लोग इंडिया में वेट कर रहे थे Realme X का लेकिन मारब सेट ने दोस्तो एक ट्वीट किया था जहां पर उन्होंने कहा था जब ये फोन इंडिया में लॉंच होगा इसी फोन के Confirm Space Vision के बाड़े में आपको बताऊंगा कि इस फोन में क्या नए फीचर्स आपको देखने को मिल सकते हैं और इसकी इंडिया में क्या प्राइस रह सकती है सारी चीज़ा आज के इस वीडियो में बताऊंगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगे हल्फुल लगे तो लाइक जरूर कीज़ेगा इस वीडियो में दोस्तो हम लोग रखते हैं 1000 लाइक का टारगेट I hope कि आप इस टारगेट को पूरा कर दोगे सबसे पहले दोस्तो बात करता है इस फोन के डिस्पले के बाड़े में तो यहाँ पे 6.5 इंच की आपको एक डिस्पले मिलने वाली है जो के सूपर एमोलेड होगी और फुल HD प्लस होने वाली है इन डिस्पले फिंगर्बेंट स्केनर भी आपको इस फोन में देखने को मि जाएगा फोन में दोस्तो आपको onion और garlic का master edition देखने को मिलेगा और Spider Man special edition भी देखने को मिल जाएगा यानी यह जो फोन है दिखने में जैसा आपको Chinese variant में देखने को मिलता था same to same OSI होने वाला है अब बात करते हैं अस फोन के processor को लिकर जिसके सबसे ज्यादा लोग excited है लो जो कि आपको Chinese variant पे भी देखने को मिलता है यानि प्रोसेसर बिल्कुल चेंज नहीं होने वाला है Snapdragon 710 के उपड़ ही ये phone launch होने वाला है और अगर मैं बात करूँ RAM और storage variant की तो यहाँ थोड़े बहुत आपको changes देखने को मिलेंगे एक variant दोस्तो लाउंच होने वाला है 4GB RAM 118GB storage के साथ और 8GB RAM 118GB storage के साथ इसके इलाव अभी दोस्तो तीन variant और होने वाले है उसके बाड़े में अभी जानकर ही available नहीं है इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूँ कि यहाँ पे आपको triple card slot मिलता है या फिन नहीं मिलता है तो आपको बता दू यहाँ पे आपको कोई भी triple card slot नहीं मिलने वाला है ना ही आपको यहाँ पे hybrid SIM slot मिलने वाला है यहाँ पे सिर्फ आपको दो nano SIM card का slot मिलेगा जैसा कि हमें Chinese variant में देखने को मिलता है यानि जो इस phone का processor है दोस्तो वो बिल्कुल same रहने वाला Chinese वाला ही और यहाँ पे आपको triple card slot भी नहीं मिलने वाला है उसके बाद अगर दोस्तों मैं आपसे बात करो आगे इस phone के cameras की तो यहाँ पे दोस्तों आपको 48 plus 5 megapixel का dual rear camera देखने को मिलने वाला है जो main sensor है वो है Sony IMX 586 का और जो front camera दोस्तों वो 16 megapixel का pop-up selfie camera होने वाला है अगर battery life की बात करें दोस्तों तो इस phone में आपको 3765 mAh की battery इस phone में देखने को मिल जाएगा बांकी और चीजों की बात की जाए तो यह जो phone है आपको Android 9 Pie के ऊपर मिलेगा Color OS 6 के सांथ इसके अलावा in display fingerprint scanner उसके बाद face unlock 3.5mm audio jack का support और बांकी सभी necessary sensors जो है वो आपको देखने को मिल जाएंगे इस phone में तो यही कुछ चीजों के साथ जो है दोस्तों यह phone launch होने वाला है अगर आप सोच रहे थे यह जो phone है नए processor के साथ आएगा इंडिया में तो ऐसा बिलकुल नहीं होने वाला है जो इंडिया में changes होंगे दोस्तों वो RAM और storage variant में होने वाला है 4GB RAM का option आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों इंडिया में फोन लेना चाहोगे या फिर आप चाहोगे Vivo Z1 Pro के साथ जाना या फिर Redmi K20 जो आ रहा है उसके साथ आप जाना चाहोगे मैं आपको यहाँ पर एक बाब ददना चाहता हूँ इस phone की जो price है लगबग आपका 15, 16, 17 इसी के बीच में start होने वाला है ज्यादा जो chances है दोस्तों ज़्यादा अगर price में launch करता है Snapdragon 710 के साथ तो मुझे नहीं लगता है बहुत सारे लोग जो है इस phone को लेना चाहेंगे क्योंकि अगर वो थोड़े पैसे ज़्यादा लगाते है तो उनको Redmi K20 जो है मिल जाएगा जो इस phone से काफी बहतर है Snapdragon 730 chipset के साथ वो launch होने वाला है बा